नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं ज्योग्राफी की थर्ड वीडियो, जिसके अंदर हम सीखेंगे Physiographic Region of India, यानी भारत के भौगोलिक भाग। अब इससे पहले वाली जो दो वीडियोस हैं वो अगर आपने नहीं देखी है तो पहले वो देखिए, क्योंकि उसके अंदर मैंने आप लोगों को भारत की लोकेशन जो है वो करवाई हुई है। भारत की लोकेशन के साथ साथ भारत का किन देशों के साथ बाउंड्री डिस्प्यूट है विद मैप, ये सारी चीजें आपको उन दोनों वीडियोस में मिल जाएंगी और बहुत अच्छे से वहां पे कवर करवाया गया है। पीडीएफ के लिए बता दूं कि पीडीएफ कहां मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और ये वीडियो जो है, या फिर कहीं की पिछली दो वीडियोस थी, ये सारी वीडियोस जो है वो ज्योग्राफी की वो बाइलैंग्वेज में हो रही है, Hindi प्लस इंग्लिश। आपको Hindi में भी मिलेगी और इंग्लिश के अंदर भी आप लोगों को यहाँ पर कंटेंट प्रोवाइड किया करवाया जाएगा। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए, Physiographic Region of India यानी भारत के भौगोलिक भाग, यहां पर हमें समझना होगा कि पर्वत की Mountain कैसे बने, Plateau, Island, Plains, इन सब चीजों को हम जो है Physiographic Region of India के अंदर समझने वाले हैं। Mountain का मतलब क्या होता है? पर्वत। Plateau का मतलब क्या होता है? पठार। Island का क्या मतलब होता है? द्वीप। Plains का क्या मतलब होता है? मैदान। अब Mountain जिनका ऊपरी हिस्सा जो नुकीला होता है ना, वो Mountain होते हैं। पठार में टेबल नुमा आकृति होती है ऊपर की तरफ, ठीक है, टेबल नुमा आकृति होती है। और जो Mountain होते हैं इनकी हाइट ज्यादा होती है एज कंपेयर टू जो Plateau होता है या जो पठार होता है उससे। द्वीप क्या होता है? जो एक जमीनी, जमीन का टुकड़ा चारों तरफ से पानी से घिरा हो, चारों तरफ पानी से घिरा हो, ये वाला क्या कहलाएगा? Island कहलाएगा, ठीक है। और एक और चीज, जैसे हमने यहां पर हमारे भारत के बारे में भी सीखा हुआ है, इस तरफ पानी है, इस तरफ पानी है, इस तरफ भी पानी है, तो तीन तरफ से पानी की तरफ से घिरा होना, इसको कहते हैं पेनिनसुलर, ठीक है, इसको कहते हैं पेनिनसुलर, यानी कि जो तीन तरफ से पानी से घिरा हो उसको कहते हैं पेनिनसुलर, इसको ध्यान रखना अपना। Plains क्या होते हैं? यानी जो समतल मंडल होते हैं, एकदम प्लेन मैदानी भाग, जैसे हमारे उत्तर भारत में हम देखते हैं हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, इस साइड हम जो देखते हैं वो क्या होते हैं? वो Plains होते हैं। क्लियर? तो फिजियोग्राफिक रीजन के अंदर हम जो है इन चार चीजों को जो है पढ़ने वाले हैं। Mountain को देखते हैं सबसे पहले, एक एक करके बात करेंगे कि Mountain बने कैसे, कितने टाइप के होते हैं, इन तमाम बातों को हम फर्स्ट ऑफ ऑल Mountain के अंदर देखेंगे। तो चलिए Mountain के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि Mountain कहते किसके, कहते किसको हैं। पहले तो इसकी एक डेफिनेशन, कि those high elevation areas which have sharp upper part, वे ऊंचे स्थान जिनका ऊपरी भाग जो नुकीला होता है उसे क्या कहते हैं? Mountain कहते हैं। देखिए यहां पर क्या बोला गया है, ऊपरी भाग कैसा होता है? नुकीला होता है। नुकीला क्यों बोला? क्योंकि अभी आपने देखा कि एक ऐसी भी आकृति है जहां पर हमें नुकीला नहीं दिखता, एक मैदानी भाग या फिर कहेंगे एक टेबल नुमा आकृति दिखती है। तो कंफ्यूज नहीं होना, नुकीले भाग जो होता है ना वो Mountain कहलाता है, ना कि इस टाइप का। क्लियर? यहाँ पे Mountain जो होते हैं इसको वैसे दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है Mountain को, एक तो टाइम के हिसाब से और एक है हमारे सामने इसके कितने अलग अलग टाइप के Mountain होते हैं। ठीक है, तो हम जो है टाइप्स पे जाते हैं कि Mountain के कितने टाइप्स होते हैं। चार टाइप्स होते हैं Mountain के। एक होता है Folding Mountain, एक होता है Block Mountain, Volcanic Mountain और एक Residual Mountain. Folding Mountain होता है मोड़दार वलित पर्वत जिसको कहते हैं। Block Mountain का एक और नाम होता है, इसको कहते हैं fault, F A U L T, fault mountain. Hindi में इसको कहते हैं भ्रंश पर्वत। Volcanic Mountain बोले तो ज्वालामुखी पर्वत, रेजिडुअल बोले तो अवशिष्ट पर्वत। वैसे तो Folding Mountain जो है इसको भी दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। एक होता है young fold mountain. Young fold mountain का उदाहरण है हिमालय। हिमालय का जो निर्माण हुआ है वो Folding Mountain की प्रक्रिया से ही हुआ है और वो यंग फोल्ड Mountain है। और एक होता है old fold mountain. Old fold mountain जो होते हैं वो रेजिडुअल ही होते हैं। ठीक है, वैसे देखा जाए Block Mountain हो गया या Volcanic Mountain हो गया या Residual Mountain होता हो गया, ये सारे Folding Mountain ही होते हैं। कैसे सर? क्योंकि ये Block Mountain तब बनता है जब ये Folding Mountain बन रहा होता है। क्लियर? उसी उसी प्रक्रिया के दौरान जो है वो Block Mountain का निर्माण होता है। Volcanic Mountain का बनता है जब ये Folding Mountain बन रहा होता है, उसी प्रक्रिया के दौरान Volcanic Mountain का निर्माण होता है। Residual Mountain कब बनता है? भाई एक पर्वत है, एक पर्वत है, यहां पर हवा भी चल रही है, सूरज की किरणें भी हैं, बारिश भी हो रही है, तो ये धीरे धीरे अपनी हाइट घटा देता है और हाइट घटा देता है तो समझो ये इतना ही रह जाता है, तो यानी ये ऊपर वाला हिस्सा गायब हो गया, ये कट गया, ठीक है, घर्षण हो गया इसका, किसके कारण? हवा के कारण, सूरज के कारण, सूरज की रोशनी के कारण, पानी के कारण, यानी बारिश होने के कारण। तो ये जब अपनी हाइट घटा देता है तो ये क्या होता है? ये कहलाता है Residual Mountain. एक्चुअल में बना तो ये Folding Mountain ही था स्टार्टिंग में, लेकिन धीरे धीरे इसके ऊपर जो प्राकृतिक घटनाएं होती रही जिससे इसकी हाइट घटी, बचे कूचे को क्या कह दिया हमने? Residual Mountain कह दिया। क्लियर? तो Types of Mountain में हम चारों टाइप्स को देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Folding Mountain की, कि Folding Mountain बनता कैसे है। सबसे पहले हम इसको समझेंगे और इसके लिए आपको एक वीडियो यहां पर मैं प्ले करता हूं, उससे समझिए। अब यहां पर आपके सामने ओके, ये देखिए यहां पर ये जो एरोज दिख रही है ना, ये इस साइड भी आ रही है, इस साइड भी है, यानी कि एक दूसरे की तरफ जो है वो फोर्स लग रहा है, एक दूसरे की तरफ फोर्स लग रहा है। जब एक दूसरे की तरफ फोर्स लग रहा है, इसको कहते हैं कंप्रेशन फोर्स, इसको कहते हैं कंप्रेशन फोर्स, यानी एक दूसरे की तरफ फोर्स लगना, इसको कहते हैं कंप्रेशन फोर्स। जब एक दूसरे की तरफ फोर्स लगता है तो यहां पर ये इस तरीके की आकृति बनती है, इसको कहते हैं फोल्ड। ये फोल्ड हो रही है, ठीक है, ये फोल्डिंग आकृति बन रही है। अब ये फोल्डिंग आकृति बन रही है तो इसी को कहा जाता है Folding Mountain. क्लियर? आप इसको घर पे भी बना सकते हो। घर पे कैसे? अरे एक काम करिए, आप टॉवल ले लीजिए या पेजेस ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, और दोनों साइड जो है आप एक काम करिए, ब्लॉक रख लीजिए, लकड़ी के या प्लास्टिक के जो भी हैं, ठीक है। अब इन दोनों ब्लॉक्स को क्या करना है, एक दूसरे की तरफ धकेलना है। दोनों को एक दूसरे की तरफ आप धकेलेंगे तो इस तरीके की आकृति आपके सामने बन जाएगी। यही तो होता है फोल्ड Mountain. क्लियर हुआ? यही होता है फोल्ड Mountain. अब आप ये पूछोगे सर आपने ये तो बताया चलो फोल्ड Mountain बना, लेकिन ये कंप्रेशन फोर्स लगा कैसे? यहां तो हमने लगा दिया, जो वहां धरती अपने आप कैसे लगा रही है? टेंशन ना लो, वो भी मैं आपको सिखाने वाला हूं और एक वीडियो के थ्रू आपको वो चीजें दिखाऊंगा भी, कंप्रेशनल फोर्स लग कैसे रहा है। बहुत बढ़िया आपको यहां पर जानने को मिलेगा कि Folding Mountain बनते कैसे हैं। क्लियर? अब एक डेफिनेशन इसकी कर लेते हैं Folding Mountain की। Due to convergence of two plate, दो प्लेटों के निर्माण से किसका निर्माण होता है? Folding Mountain का निर्माण होता है। अब यहां पर आती हैं दो चीजें, एक होता है कन्वर्जेंस और एक होता है प्लेट। सर ये प्लेट क्या होती है और ये कन्वर्जेंस क्या है? कन्वर्जन का मतलब होता है मिलना, यानी कि कन्वर्ज, कन्वर् मतलब कन्वर्ज होना, कि एक दूसरे में मिल जाना, तो ये कन्वर्जेंस होती है। प्लेट्स क्या होती हैं सर? प्लेट्स जैसे आप खाना खाने के लिए जो प्लेट लेते हो ना, वही प्लेट ये भी होती है, यानी धरती के ऊपर प्लेट्स हैं। कॉन्टिनेंटल यानी महाद्वीप अलग हैं, कॉन्टिनेंट्स अलग हैं और प्लेट्स अलग हैं। अभी आपको वो डायग्राम के थ्रू भी इस चीज को समझाऊंगा। समझो, जब दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं, सर कितनी सारी प्लेट्स हैं? प्लेट्स तो बहुत सारी हैं, ठीक है। जब ये दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं, देखिए एक प्लेट ये रही होगी, मैं इसको नाम दे देता हूं ए वन, ये ए टू होगी। जब ये दो प्लेट्स आपस में टकराई, ये जब दो प्लेट आपस में टकराई तो हमारे सामने क्या बन के आया? Folding Mountain बन के आया। ये देखिए, ये बना आपके सामने Folding Mountain. कैसे बना? दो प्लेट्स टकराई, ये ए वन प्लेट टकराई, ये ए टू प्लेट टकराई। जब दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं, कैसे एक एक दूसरे की तरफ आ रही हैं? कंप्रेशनल फोर्स की तरह, यानी इसके ऊपर भी कंप्रेशनल फोर्स लग रहा है, यहां पर भी कंप्रेशनल फोर्स लग रहा है, तो इससे ये दोनों प्लेट्स टकराई। अब ये एक प्लेट नीचे जाती हुई आपको दिखेगी, ये देखिए, ये एक प्लेट नीचे जाती हुई आपको दिखेगी। ये नीचे क्यों जा रही है? क्योंकि इसकी डेंसिटी है वो हाई है, इसकी डेंसिटी ज्यादा है, इसकी डेंसिटी कम है, ठीक है। अभी टेंशन नहीं ले रहे, डेंसिटी क्या होती है सर, ये सारी चीजें आपको कवर हो जाएंगी। यहां पर आपको मिलेगा लिथोस्फीयर, एक यहां पर आपको मिलेगा एस्थेनोस्फीयर।
लिथोस्फीयर को बोलते हैं स्थल मंडल, ठीक है। ये क्रस्ट होती है, ये ऊपर वाला क्रस्ट होती है जिसके ऊपर हम रह रहे होते हैं, ठीक है, क्रस्ट के ऊपर हम रहते हैं। एक होती है लिथोस्फीयर, वैसे ये पूरी क्रस्ट ही होती है। अब यहाँ वो पूरी क्रस्ट क्या पूरी लिथोस्फीयर ही होती है, यानी ये स्थल मंडल कहलाती है, ठीक है, ये स्थल मंडल ही कहलाती है। अब यहाँ पर ये एस्थेनोस्फीयर, एस्थेनोस्फीयर होती है दुर्बलता, दुर्बलता मंडल, दुर्बलता मंडल बोलते हैं इसको, ठीक है, दुर्बलता मंडल, ये होगी स्थल मंडल। तो ये दुर्बलता मंडल होती है। यहां पर भरा हुआ है मैग्मा, ये बहुत ज्यादा गर्म होती है। गर्म क्यों होती है? क्योंकि यहां पर होता है uranium, uranium thorium, uranium thorium, यहां पर यूरेनियम थोरियम होने का नहीं, यहां पर रेडियो एक्टिविटी सब्सटेंस ज्यादा होते हैं और एनर्जी यहां पर बहुत ज्यादा होती है, और एनर्जी यहां पर होने के कारण यहाँ टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है। टेम्परेचर ज्यादा होने के कारण यहाँ पर जो है चीजें मैग्मा के रूप में पाई जाती हैं। टेम्परेचर कितना होता है? लगभग 1900 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर होता है यहाँ पर। अब सर 1900 डिग्री सर टेम्परेचर होता है यहाँ पर, तो चीजें तो बहुत ज्यादा पिघली होंगी, यानी बहुत ज्यादा ये तरल होगा। नहीं, इतना नहीं होता ये, लेकिन चिपचिपा एक विस्कस तरीके का होता है, यानी चिपचिपे टाइप का होता है। अब इतना क्यों होता है सर 1900 डिग्री सेल्सियस पे तो भैया हर चीज पिघल जाती है। भाई यहाँ पर ना प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। अगर आप किसी चीज का प्रेशर इंक्रीज कर दोगे ना तो उसका बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाएगा। मतलब कि अगर आप पानी को उबाल रहे हो 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर, अगर आपने वहां पर प्रेशर हाई कर दिया तो वो 100 डिग्री पर उबलेगा नहीं। समझ रहे हो क्या चीज बोला? क्यों नहीं उबलेगा? क्योंकि आपने प्रेशर हाई कर दिया है। प्रेशर अगर ज्यादा कर देते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो जाता है। मतलब ये इसको समझो 200 डिग्री या 250 डिग्री चाहिए होगा पानी को उबलने के लिए, क्योंकि आपने प्रेशर बहुत ज्यादा कर रखा है। अगर प्रेशर ज्यादा है तो बॉइलिंग पॉइंट भी यहां पर ज्यादा हो जाएगा, तो इस चीज को ध्यान रखना, ठीक है। अभी आपको यहां पर यह समझाना है कि कन्वर्जेंस कैसे हुआ और प्लेट्स कैसे बनी। ये तो हो गया आपके सामने कि दो प्लेट्स टकराई, दोनों प्लेट्स के टकराने से ऊपर जो आकृति बन के आई वो उसको हमने कह दिया Folding Mountain. क्लियर? अब इसको समझो प्लेट्स क्या होती हैं। आपने अंडा देखा होगा, जब अंडा उबला हुआ अंडा कह रहा हूं मैं, जब आप रेडी पे जाते हो उससे उबला हुआ अंडा लेते हो और जब आप वो अंडा छील रहा होता है तो वो एक बार मारता है ना, टक टक सा करता है, ताकि जो जो अंडे के ऊपर जो छिलका होता है वो उसमें क्रैक पड़ जाए, ठीक है, वो क्रैक पड़ जाए और उसको वो आसानी से छील सके। ठीक ऐसा ही ये धरती समझो भाई, ये जो है ना ये क्रैक पड़ी हुई है, यही होती है इसकी प्लेट्स, ये प्लेट्स होती हैं, ठीक है, ये प्लेट्स होती हैं। और इसके नीचे ये जो आप देख रहे हो ना, ये ऊपर वाला जो हिस्सा है ये होता है लिथोस्फीयर, स्थल मंडल। ये जो आप रेड कलर का देख रहे हो ये होता है एस्थेनोस्फीयर, ठीक है, यानी दुर्बलता मंडल। ये रेड कलर का क्यों है? क्योंकि ये मैग्मा है। मैग्मा क्यों है? मैंने कहा ना यहाँ पर जो है टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, टेम्परेचर होने के कारण यहाँ पर चीजें पिघली हुई हैं, यानी कि लिक्विड फॉर्म में आपको यहाँ पर मिलेंगी। इतनी ज्यादा लिक्विड में भी नहीं मिलेंगी, लेकिन लिक्विड फॉर्म में यहाँ पर आपको मिलेंगी। बहुत गर्म होता है ये। ये जो है प्लेट्स इस इसके ऊपर तैरती रहती हैं। जब ये तैरती रहती हैं तो कभी-कभी एक दूसरे से टकरा जाती हैं, और जब ये टकरा जाती हैं तो यहाँ पर Folding Mountain का निर्माण हो जाता है। समझो जरा, ये हो गई हमारे सामने एस्थेनोस्फीयर, यहाँ है मैग्मा भरा हुआ। जब मैग्मा भरा हुआ है तो अब यहाँ पर जब कोई चीज गर्म होती है तो वो चीज ऊपर की तरफ उठती है। कैसे सर? अरे आपने कभी अपने घर में पानी गर्म करके देखा होगा, पानी गर्म करके देखा है तो आप सोचकर देखो, पानी में जब गर्म होता है तो भाप बनती है और भाप बन के ऊपर उठ रही होती है। वो भाप ऊपर क्यों उठती है? क्योंकि वो हल्की होती है। तो यानी एक चीज समझ में आया, गर्म करने से चीजें हल्की हो रही हैं और वो ऊपर की तरफ उठ रही है। तो यानी मैग्मा जब गर्म होता है तो ये ऊपर की तरफ उठने लग जाता है, ऊपर की तरफ उठता है तो ये डिवाइड हो जाता है, या फिर इसको कहें कि एक इस साइड, इसको एक बार कलर बदल लेते हैं, एक ये इस साइड चला गया और एक ये इस साइड चला गया। ये कहलाता है कन्वेक्शन करंट। ये होती है कन्वेक्शन करंट। ये प्रक्रिया दोबारा से चलती है। सर ये कन्वेक्शन करंट क्यों हुआ? अरे भैया ये देखो, यहाँ है टेम्परेचर बहुत ज्यादा, लेकिन जब ये ऊपर गया तो ऊपर इतना टेम्परेचर था नहीं, ऊपर ऊपर टेम्परेचर नहीं था, यानी ऊपर था थोड़ा बहुत ठंडा एज कंपेयर टू ये वाला जो एरिया है इससे। जब ये इस साइड आया तो ये वाला इस साइड सरक गया थोड़ा सा और ये इस साइड हो गया, और यहाँ पर ये जो ठंडा एरिया था ये नीचे चला गया यहाँ पर, और ये फिर से घूम के जब गर्म हो जाएगा ये ऊपर उठ जाएगा, फिर ये ठंडा हुआ एरिया फिर नीचे आ जाएगा। तो ये प्रोसेस ऐसे चलता रहता है, इसको कहते हैं कन्वेक्शन करंट। ठीक है, ये कन्वेक्शन करंट। और जब ये इस तरीके की मूवमेंट कर रहा है तो इसके ऊपर ये प्लेट्स टिकी हुई है भैया, ये प्लेट्स टिकी हुई है। देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखो, यहाँ मूवमेंट हो रही है, ये ऐसे मूवमेंट हो रही है, तो इसके ऊपर प्लेट टिकी हुई है। तो प्लेट अगर यहाँ पर रखी हुई है तो वो भी तो मूव करेंगी ना, ये इस साइड कर रही है तो प्लेट भी इस साइड मूव करेगी, ये इस साइड मूव कर रहा है तो प्लेट भी इस साइड मूव करेगी। समझ में आया भाई? नीचे मैग्मा भरा हुआ है, मैग्मा ऊपर उठा, कन्वेक्शन करंट हुआ, कन्वेक्शन करंट से ये इस साइड हुआ, ये इस साइड हुआ, और यहाँ पर इसने मूवमेंट स्टार्ट कर दी। ऐसे मूवमेंट स्टार्ट कर दी तो इसके ऊपर जो प्लेट है उसने भी तो मूवमेंट करनी है ना, तो ये मूवमेंट होगी। तो यहाँ पर जो है प्लेट जो है, यहाँ देखिए ये एरिया जो है मिड ओशन रिज, ये जो एरिया है वो बहुत गर्म हो जाता है और यहाँ पर इस साइड में ये प्लेट्स का निर्माण होना स्टार्ट हो जाता है। तो देखिए ये डाइवर्जेंस होती है, डाइवर्जेंस होती है। सर अभी तो आपने कन्वर्जेंट पढ़ाया है, समझो जरा, ये डाइवर्जेंट का मतलब होता है प्लेट जो है यहाँ से डिवाइड होनी स्टार्ट हो जाएंगी, ये अलग होगी यहाँ से, ये अलग होगी यहाँ से, तो यहाँ पर गैप आ जाएगा प्लेट्स के अंदर, प्लेट्स के अंदर गैप आ जाता है तो प्लेट्स यहाँ पर टूट जाती हैं। तो यहाँ प्लेट जो है एक साइड यहाँ पर आके देखिए ये एरिया यहाँ पर हो रहा है, तो कहीं पर भी तो पूरी धरती के अंदर कहीं और भी तो एरिया हो रहा होगा, तो ये इस साइड आ रही है तो कहीं ना कहीं एक इस साइड भी तो आ रही होगी, तो दो प्लेट्स ऐसे नीचे से आपस में तरफ मिल जाती हैं, इसको कहते हैं कन्वर्जेंट। यहाँ पर हो रहा है। खैर यहाँ पर समझ में नहीं आएगा, एक दूसरे इमेज के थ्रू मैं आप लोगों को ये समझाऊंगा। अभी इतना समझे कि मैग्मा है ऊपर की तरफ ऊपर उठे, ऊपर उठेगा क्योंकि गर्म होने के कारण, और ये कन्वेक्शन करंट हो जाएगा। मुझे बस इतना ही समझाना था। अब आगे चलते हैं, आपको प्लेट समझ में आ गई, प्लेट क्या होती है, आपको यहाँ पर मैग्मा समझ आएगा कि मैग्मा ऊपर की तरफ उठता है, कन्वेक्शन करंट होती है, डाइवर्जेंस हो जाता है यहाँ पर प्लेट का। अभी चलिए ये देखिए, ये होती है कॉन्टिनेंटल, ये होती है कॉन्टिनेंटल क्रस्ट और ये होती है ओशियानिक क्रस्ट। ओशियानिक क्रस्ट ये ऊपरी हिस्सा ये होता है, मैं यहाँ पर ये क्रस्ट और ऊपरी सॉलिड मेंटल, ऊपरी सॉलिड मेंटल ये कहलाता है आपका लिथोस्फीयर, ठीक है। लिथोस्फीयर किससे मिलकर बना होता है? क्रस्ट और मेंटल से। मेंटल यहाँ पर भी होती है, ये मेंटल होती है, ठीक है, ये मेंटल भी होती है यहाँ पर। तो मेंटल का थोड़ा बहुत हिस्सा जो होता है वो लिथोस्फीयर में भी होता है और बाकी हिस्सा किसमें होता है? वो एस्थेनोस्फीयर में होता है। एस्थेनोस्फीयर जो होता है वो लिक्विड फॉर्म में होता है, लगभग लिक्विड फॉर्म में होता है। और यहाँ पर ये देखिए, ये जो है यहाँ पर आप देख रहे हो धरती का कोर है ये, ये ऊपर का एरिया आपने देखा, ये है कॉन्टिनेंटल क्रस्ट या फिर कहें कि ओशियानिक क्रस्ट। ये हो गया आपके सामने लिथोस्फीयर, एस्थेनोस्फीयर। यहां पर आप देख रहे हो आउटर एरिया, ये होती कोर यानी धरती का सेंटर, बिल्कुल अंदर का हिस्सा। ये होता है सॉलिड फॉर्म में, इनर कोर होता है सॉलिड फॉर्म में। सर सॉलिड फॉर्म में क्यों होता है कि यहाँ पर क्या गर्मी नहीं होती? अरे बहुत गर्मी होती है, हद से भी ज्यादा गर्मी होती है, टेम्परेचर बहुत हाई होता है। सर ये फिर सॉलिड फॉर्म में क्यों बन रहा है? क्यों यहाँ पर अब ये लिक्विड क्यों नहीं मिल रहा? एस यहाँ पर जब हमने एस्थेनोस्फीयर में लिक्विड देखा था, भाई इसलिए लिक्विड नहीं है क्योंकि यहाँ प्रेशर बहुत ज्यादा है, प्रेशर इतना ज्यादा है कि वो लिक्विड नहीं बन पा रहा, इसलिए ये यहाँ पर क्या है, ये सॉलिड फॉर्म में रह रहा है। लेकिन ऊपर की तरफ चला तो थोड़ा सा प्रेशर कम हुआ तो ये कहीं ना कहीं हमें लिक्विड मिलने लगा और यहाँ पर हमने देखा ये थोड़ी बहुत और क्वालिटी के अंदर हमें लिक्विड मिला। क्लियर हुआ? ये एस्थेनोस्फीयर जो होता है वो लगभग सॉलिड और लिक्विड दोनों में ही मिल रहा होता है, विस्कस यानी चिपचिपे टाइप का होता है यहाँ पर। क्लियर? ये हो गया हमारे सामने अंदरूनी हिस्सा धरती का। अब समझो, ये हो गया मैग्मा, मैग्मा ऊपर की तरफ उठा, मैग्मा जब ऊपर की तरफ उठा, ये लिथोस्फीयर है, ये भी लिथोस्फीयर है, यहां पर जो है वो कन्वेक्शन करंट हुई, ये इस साइड हुई, तो ये एरिया जो, या फिर कहें कि ये कन्वेक्शन करंट, ये साइकिल चल पड़ी, ये फिर ऐसे जाएगी, ये फिर ऊपर की तरफ उठेगा, ठीक है, ये ऐसे जाएगा, ये फिर ऐसे ऊपर की तरफ, ये साइकिल ऐसे चलती रहेगी। तो यहां से एक ये भी तो एरिया है ना, इस साइड से भी ऊपर उठ रहा है, यहां पर इस साइड से भी ऊपर उठ रहा है मैग्मा, तो ये इस साइड जा रहा है, ये इस साइड जा रहा है, तो ये दो प्लेट यहाँ पर टकरा भी तो रही है, ये देखिए ये टकरा रही है यहाँ पर, एक प्लेट नीचे की तरफ जा रही है, एक प्लेट यहाँ पर ऊपर की तरफ आ रही है। इसका जो नीचे की तरफ जाती है वो ओशियानिक क्रस्ट होती है, ओशियानिक क्रस्ट होती है। सर ये ओशियानिक क्रस्ट क्यों जाती है? क्योंकि इसकी डेंसिटी ज्यादा होती है इस कॉन्टिनेंटल क्रस्ट से, ठीक है। और जब ये यहाँ पर समझ के देखो, यहाँ पर जो टकराती हैं तो ये एरिया जो होता है ना, यहाँ यहाँ बन जाता है आपके सामने Folding Mountain, ये Folding Mountain होता है। और जब Folding Mountain बनता है तो उसमें ग्रेनाइट मिलता है। अब ग्रेनाइट क्यों मिलता है समझ के देखो, ये ओशियानिक क्रस्ट है, देखिए यहां से नदी आई होंगी, नदी यहां पर गिरी होंगी, तो यहां पर कुछ ना कुछ जमा हुआ होगा ना यहाँ पर, मतलब कि मिनरल्स होंगी, नदी अपने साथ क्या बहा के लाती है, मिनरल्स ही तो बहा कर लाती हैं। जब यहाँ पर प्लेट्स टकराएंगी तो ये मिनरल्स ऊपर की तरफ उठ जाते हैं, ऊपर की तरफ उठ जाते हैं तो Mountain के रूप में ऊपर पहुंच जाते हैं ये। तो यहाँ पर आप देखेंगे ना हिमालय के अंदर आपको ग्रेनाइट मिलेगा, ठीक है, उसके कोर में आपको ग्रेनाइट मिलेगा। अब यहाँ ये जो है Folding Mountain बन जाता है, कैसे? क्योंकि ये प्लेट टकरा रही है, ये प्लेट यहां से टकरा रही है, तो कन्वर्जेंट हो रही है, कन्वर्ज हो रही है, तो कन्वर्ज हो रही है, तो हमारे सामने यहाँ पर फोल्ड Mountain बन के आ रहा है। एक यहाँ पर आप ये देखेंगे, ये एरिया वाला, ये वाला एरिया, ये टेंशनल फोर्स होता है, ये इस साइड खींच रहा है, ये इस साइड खींच रहा है। तो ये जब इस साइड खींच रहा है, ये इसको मतलब कि ये एरिया यहाँ लग रहा है, ये फोर्स यहाँ लग रहा है और इस ये वाला फोर्स यहाँ पर निकला है, इसको टेंशनल फोर्स कहते हैं। और टेंशनल फोर्स के द्वारा ही Block Mountain बनते हैं। ये देखिए, ये Block Mountain का उदाहरण है, ठीक है। और यहाँ पर ये देखिए, ये जो है एक तरीके से वोल्केनो बन रहा है, तो ये वोल्केनो यहाँ पर हो गया, ये वोल्केनो यहाँ पर हो गया, तो वोल्केनो जो है वो Folding Mountain प्रक्रिया के दौरान ही बनते हैं, ठीक है, ओके। अब आगे चलते हैं, फोल्ड Mountain के कुछ एक एग्जाम्पल की बात करूं तो यहाँ पर देखिए, हिमालय Mountain जो है वो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट के टकराने से बना है। सर ये प्लेट आपको, मैं आपको समझाने वाला हूँ, ये प्लेट तो मैंने आपको बताया कि कैसे बनती है, ठीक है। प्लेट का आपको एक इमेज के थ्रू भी समझाऊंगा कि प्लेट हमारी जो पृथ्वी है वहां पर कहाँ कहाँ पर किन कौन कौन सी प्लेट है, जो भारत है वो भारत कौन सी प्लेट पर है, उस प्लेट को क्या नाम दिया गया है, ये सारी बातें हम समझ समझने वाले हैं। इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है आपके सामने लिखी हुई है, यूरेशियन प्लेट होगी, हिमालय Mountain का निर्माण ऐसे हुआ है। एंडीज Mountain जो है वो नाजका प्लेट और साउथ अमेरिकन प्लेट जो है वो टकराई थी, तब एंडीज Mountain बनी। ये सारे Folding Mountain है। ये है रॉकी Mountain, ये कोकोस प्लेट और नॉर्थ अमेरिकन प्लेट जब टकराई थी तब ये रॉकी Mountain बना था। अब आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए, ये रही, ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, ये ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है। ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो है जब ये टकराई ना, ये देखिए ये यूरेशियन प्लेट होगी और ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट होगी। जब ये आपस में टकराई, देखिए टकरा रही है यानी दोनों की एक दूसरे की तरफ कंप्रेशन फोर्स लग रहा है, यानी एक दूसरे की तरफ फोर्स लग रहा है वो कंप्रेशन फोर्स है। जब ये कंप्रेशन फोर्स लग रहा है तो यहाँ टेथिस सी हुआ करता था, तो यहाँ पर ये इसने टकराया, ये यहाँ टकराई और यहाँ पर आपके सामने हिमालय बन गया, ये हिमालय बन गया यहाँ पर, ठीक है। और अभी आपने देखा नाजका प्लेट और साउथ अमेरिका प्लेट, ये रहा एंडीज पर्वत यहाँ बन जाता है, एंडीज पर्वत यहाँ बन जाता है। क्लियर हुआ यहाँ पर। तो ये है आपके सामने प्लेट। देखिए प्लेट बहुत सारी हैं, नॉर्थ अमेरिकन प्लेट होगी यहाँ पर, कोकोस प्लेट होगी यहाँ पर, जन दी फुका प्लेट होगी यहाँ पर, पैसिफिक प्लेट होगी, नाजका प्लेट होगी। ये प्लेट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साउथ अमेरिका प्लेट होगी, क्लियर, ये अफ्रीका प्लेट होगी, अरेबियन प्लेट्स होगी यहाँ पर, इंडियन प्लेट। वैसे अभी जो है हम इसको एक साथ ही पढ़ेंगे, वैसे अलग अलग हो भी रही हैं, इंडियन प्लेट और ऑस्ट्रेलियन प्लेट यहाँ पर कहीं ना कहीं अलग भी हो रही हैं, क्लियर। अब यहाँ पर आपको एक वीडियो के थ्रू इस चीज को समझाता हूँ कि धरती के कोर में जो है वो मैग्मा है, मतलब कि जो एस्थेनोस्फीयर है वहां पर मैग्मा है। ये देखिए, ये मैग्मा ऊपर की तरफ उठ रहा है, ऊपर की तरफ उठ रहा है, ये हो गया हमारे तरफ, और ये प्लेट्स हैं यहाँ पर, ये जो है प्लेट्स को देखिए डिवाइड कर रहा है इस साइड और इस साइड, ये डाइवर्ज हो रही हैं, ठीक है, ये डाइवर्ज हो रही हैं। अब ये देखिए ये डाइवर्ज हो रही है तो एक प्लेट तो नीचे भी तो कहीं ना कहीं जा रही होगी। और ये जो आप देख रहे हो ना, ये देखिए, ये एक मिनट एक मिनट मैं इसको ना पॉज करता हूँ और फिर समझाता हूँ।
ये जो आप देख रहे हो ना, ये इस साइड भी हो रहा है और ये इस साइड भी मूव हो रही है, इसे कन्वेक्शन करंट कहते हैं। ये फिर से यहाँ पर ठंडा हुआ, ये नीचे गया, ये गर्म होगा, ये फिर से ऊपर उठेगा, ये साइकिल ऐसे चलती रहेगी, ये सब साइकिल ऐसे चलती रहेगी। तो ये प्लेट है, ये इस साइड मूव करेगी, ये इस तरीके की साइकिल चलेगी, तो ये प्लेट इस साइड मूव करेगी, ठीक है। ये प्लेट का जो है मूवमेंट ऐसे चलता ही रहेगा। अब यहाँ पर आगे चलते हैं, ये प्लेट के मूवमेंट हो गई हमारे सामने, एक मिनट। अब यहाँ पर आपके सामने मैं Folding Mountain कैसे बन रहा है इस चीज को समझाता हूँ। देखिए एक मिनट, अब ये देखिए, ये प्लेट जो है वो नीचे की तरफ जा रही है, ये प्लेट जो है वो नीचे की तरफ जा रही है और एक प्लेट जो है ऊपर है इसके। ये जो प्लेट नीचे की तरफ जा रही है ना, ये प्लेट नीचे की तरफ, ये नीचे इसलिए जा पा रही है क्योंकि ये इसकी डेंसिटी है वो ज़्यादा हाई है। जब ये डेंसिटी नीचे इसकी ज़्यादा हाई है, जब ये नीचे गई, नीचे प्रेशर वो, वो क्या है, नीचे जो है यहाँ पर मैग्मा भरा हुआ है, यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है। टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण क्या है, ये देखिए टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण ये जो प्लेट नीचे आई ये पिघल जाएगी। ये जब पिघल जाएगी यहाँ पर, तो ये यहाँ पर मैग्मा बनेगा और यहाँ से, यहाँ से जो है ये क्रस्ट से निकलकर यहाँ से ये वोल्केनो के रूप में बाहर आ जाएगा, वोल्केनो के रूप में यहाँ पर बाहर आ जाएगा। ये Volcanic Mountain भी यहाँ पर बन जाते हैं। क्लियर हुआ यहाँ पर? तो ये हो गया आपके सामने Folding Mountain कैसे बन रहा है। उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। ये तमाम चीजें आपको पीडीएफ के रूप में मिलने वाली हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आपको लिंक दिया है टेलीग्राम का, जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छा, जो Folding Mountain बन जाता है, ये देखिए Folding Mountain जब बन जाता है यहाँ पर, तो ये जो इस तरीके की आकृति होती है ना, इस तरीके की, ये जो नीचे वाला हिस्सा होता है ना, इसको बोलते हैं सिंकलाइन। ये जो नीचे वाला हिस्सा होता है इसको सिंकलाइन बोला जाता है। और ये ऊपर उठा हुआ भाग, ऊपर ऊपर उठा हुआ भाग जो है ये एंटीक्लाइन बोला जाता है, ठीक है। नीचे हुए वाले हिस्से को सिंकलाइन, ऊपर वाले हिस्से को एंटीक्लाइन बोलते हैं। अच्छा, ये जो Folding Mountain होते हैं ना, ये अलग अलग टाइप की भी आकृति बनाते हैं। जैसे कि एक तो होती है सिमेट्रिक, यानी कि ये वाला एरिया और यहाँ पर ये वाली शेप देखेंगे तो एकदम सेम लगती है। मैंने मुझसे बनी नहीं, लेकिन एक मिनट मैं कोशिश करता हूँ बनाने की, ठीक है, एक मिनट। ये देखिए यहाँ से ये उठा और यहाँ से ये, तो ये जो है वो सिमेट्रिक कहलाता है Mountain, क्योंकि ये जो स्लोप है और ये वाला स्लोप है दोनों एक जैसे हैं। लेकिन ये स्लोप ऐसे हुआ और ये थोड़ा सा मॉडरेट ऐसे स्लोप हो गया ना, तो ये एसिमेट्रिक कहलाते हैं, ये एसिमेट्रिक Mountain होता है। ये Folding Mountain के अंदर ही आ जाते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अब बात करते हैं Block Mountain. देखिए Block Mountain कैसे बनता है, इसके लिए भी आपके सामने एक मैं वीडियो के थ्रू समझाता हूँ। देखिए कन्वर्जेंस के दौरान, मतलब कि कन्वर्जेंस होती है, यानी प्लेट जो है वो जब आपस में टकराती हैं, वो कैसे टकराती हैं, क्योंकि उनके ऊपर कंप्रेशन फोर्स लग रहा है, कंप्रेशन फोर्स लग रहा है। जब कंप्रेशन फोर्स लगता है तो ये एक प्लेट नीचे की तरफ आती है और एक प्लेट ऊपर की चढ़ ऊपर की तरफ होती है, तो यहाँ पर जो है वो मोड़दार पर्वत बन जाते हैं, ठीक है। अब ये फोर्स एक दूसरे की तरफ ना आकर विपरीत जा रहा हो, एक दूसरे के विपरीत जा रहा हो, तो इसको कहते हैं टेंशनल फोर्स। टेंशनल फोर्स कहलाता है ये। और टेंशनल फोर्स के दौरान क्या होता है, टेंशनल के दौरान जो प्लेट्स होती हैं उनके अंदर क्रैक आ जाते हैं, उनके अंदर क्रैक आ जाते हैं। देखिए जरा यहां पर मैं आप लोगों को समझाता हूं, ये देखिए यहां पर ये रहा, हम्म ये देखिए ये क्रैक आ गए, ठीक है, ये यहां पर क्रैक आ गए। अब जब क्रैक आ गया तो देखिए ये नीचे की तरफ हो गया, ये नीचे की तरफ धंस गया, ये कभी कभी ऊपर की तरफ भी हो जाता है, ये ऊपर की तरफ भी हो जाता है और नीचे की तरफ भी चला जाता है। और ये जो नीचे की तरफ गया है ना, इसको भ्रंश घाटी बोलते हैं, ठीक है, ये भ्रंश घाटी होती है। और ये जो ऊपर वाला हिस्सा होता है इसको होस्ट बोलते हैं, नीचे दबने वाले हिस्से को ग्रैबन बोलते हैं, ठीक है, ग्रैबन कहा जाता है। चलिए ये हो गया हमारे सामने। आप इसको घर पे भी बना सकते हो। घर पे कैसे सर, अभी समझाते हैं। अब आप एक इरेजर ले लीजिए, अच्छा एक मिनट रुको, हम्म एक काम करिए, एक इरेजर ले लीजिए, उस इरेजर को ऐसे लाइन पहले एक बार ड्रॉ कर लीजिए और उस लाइन के अकॉर्डिंग जो है इसको कट कर लीजिए। इसको कट कर लिया, ठीक है, इसको कट कर लिया। अब क्या करना है, इन तीनों को एक बार आप मतलब कि हाथ से दबाकर ऊपर उठा लीजिए, ठीक है, पकड़कर आपने इसको ऊपर उठा लिया। चलो भैया उठ जाओ, हाँ ऊपर। अब धीरे धीरे ना अपने हाथों का जो आपने जो पावर लगा रखे, प्रेशर लगा रखा, वो थोड़ा सा कम करो। जब आप कम करोगे ना तो ये अपने आप नीचे की तरफ ही हो जाएगा। ये देखिए नीचे की तरफ हो रहा है तो ये बन गया आपके सामने Block Mountain, ये बन गया Block Mountain. ये इस साइड क्यों हुआ, ये टेंशनल फोर्स क्यों लगा? याद करो अभी आपको मैंने एक वीडियो दिखाई जिसके अंदर मूवमेंट जो है, देखिए मूवमेंट जो है वो नीचे से मैग्मा आ रहा है, नीचे से मैग्मा आ रहा है और एक इस साइड हो रहा है और एक इस साइड, इसके ऊपर प्लेट तो टिकी हुई है ना, तो वो भी कहीं ना कहीं ये मूव हो रही है, ये मूव हो रही है, तो ये टेंशनल फोर्स बन रहा है, यहाँ पर टेंशनल फोर्स बन रहा है। उस टेंशनल फोर्स के कारण जो है Block Mountain या कहीं भ्रंश पर्वत जो है वो बनते हैं। और ये एरिया जो है वो नीचे उठा है, कभी कभी जो है ये एरिया ऊपर की तरफ भी उठ जाता है। क्लियर? तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर हमेशा नीचे आएगा, ये ऊपर भी जा सकते हैं। अब Block Mountain पे आते हैं। Block Mountain जो है located between two rift valley, घाटियों के बीच स्थित होते हैं। जैसे कि ये देखिए ये ऊपर की तरफ हो गया, ये होस्ट होता है, नीचे वाला हिस्सा जो होता है वो ग्रैबन कहलाता है। ये जो ऊपर उठ गया हिस्सा है, ऊपर उठा हिस्सा है, यानी ये जो होते हैं नीचे, इसे भ्रंश घाटी कहते हैं, ये भ्रंश घाटी हो जाती है, ठीक है, ये भ्रंश घाटी हो जाती है। और कभी कभी ये जो एरिया है वो नीचे की तरफ भी हो जाता है, तो इसको ग्रैबन बोल देते हैं और ये भ्रंश घाटी कहला जाती है, ठीक है। ये देखिए ये वाले, क्लियर हुआ? तो Block Mountain हमारे सामने निर्माण हमने देख लिया कैसे बनता है। अब एग्जाम्पल क्या है Block Mountain के, एक साल्ट रेंज है पाकिस्तान के अंदर और एक हमारे देश के अंदर सतपुड़ा रेंज है इंडिया में, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को। अब बात करते हैं Volcanic Mountain की। देखिए Volcanic Mountain जैसे हमने अभी देखा है, Folding Mountain जैसे बन रहा था, तो उस प्रक्रिया के दौरान, उस प्रक्रिया के दौरान Folding Mountain के दौरान जब क्रस्ट से जब वो मैग्मा बाहर की तरफ निकलता है, तो मैग्मा जब बाहर की तरफ निकल रहा होता है ना, वहां पर वोल्केनिक का निर्माण हो जाता है, Volcanic Mountain का निर्माण होता है। Volcanic Mountain जब मैग्मा निकलता है, देखिए यहाँ पर आपके सामने मिला, mountain are formed by volcanism, जो वोल्केनिक से कारण होते हैं। यहाँ से मैग्मा निकला, मैग्मा जब यहाँ से निकला तो ये मैग्मा ऊपर की तरफ आया और ये यहाँ पर सॉलिड हो गया, जम गया यहाँ पर। ये मैग्मा है क्या? ये पत्थर पिघले हुए ही तो है, ये कॉन्टिनेंट, ये क्रस्ट पिघली हुई तो थी, ये ऊपर की तरफ आई, ये ऊपर आया और यहाँ पर जो है वो एक तरीके से क्रस्ट का निर्माण होते चला, ठीक है, क्रस्ट का निर्माण, और यहीं पर जो है वो Mountain बनता चल गया, ठीक है, यहाँ पर जो है वो Mountain बनता चल गया हमारे सामने। क्लियर। अब देखिए इसके एग्जाम्पल की बात करूं तो ये हो गया माउंट काराकाटो हो गया, एक माउंट कोटापैक्सी हो गया, एक माउंट मोना लाओ हो गया, एक किलिमंजारो हो गया, ठीक है। ये काराकाटो जो है वो इंडोनेशिया में, अफ्रीका में ये किलिमंजारो हो गया, क्लियर। जापान का आ, कौन सा है, माउंट फुजियामा, ऐसे करके शायद अभी <laughs> नाम मेरे दिमाग से निकल रहा है वो, तो एक ये हो गया हमारे सामने। ये सारे क्या हैं, कब बन रहे होते हैं, Volcanic Mountain कब बनते हैं, जब Folding Mountain के दौरान जो प्रक्रिया होती है उसी के दौरान ये सब चीजें बन रही होती हैं। क्लियर। अब Residual Mountain की बात कर लेते हैं। जैसे मैंने कहा Residual Mountain क्या होते हैं, जैसे ये भी Folding Mountain का उदाहरण है, ठीक है। ये Folding Mountain बहुत पुराने होते हैं, Residual Mountain होते हैं बहुत पुराने होते हैं, यानी कि इनकी एज का पता ही नहीं चल पाता कि कब बने थे, बिलियंस ऑफ ईयर पहले ये बने थे ये। तो यहाँ पर जो है ये Residual Mountain होते हैं, बने तो ऐसे थे Folding Mountain की प्रक्रिया के द्वारा, लेकिन यहाँ पर हवा चली, हवा चली तो घर्षण हुआ, तो मिट्टी उड़ी, यहाँ से इसको काट काट के ऐसे चलते रहे, तो यहाँ से जो है ये एरिया जो है वो इतना ही बच गया, ऊपर वाला एरिया समझो उड़ गया, ठीक है, उड़ गया प्राकृतिक घर्षण के कारण, ठीक है। तो ये बच गया, ये Residual Mountain कहलाते हैं, ठीक है। इसकी अगर मैं आपको परिभाषा बताऊं तो ये रही आपके सामने। Residual mountain are categorised under erosion type, यानी इरोजन यानी घर्षण के होते हैं। Erosion type of mountain that have been formed by continuous degradation of the outer layer of surface uh, और surface of mountain over time, यानी एक जैसे जैसे टाइम बीतता है जो इसकी ऊपर की जो लेयर होती है वो ऐसे घिसती रहती है। These are usually found as isolated mountain with a height less, इनकी हाइट क्या होती है, less than the most newly formed mountain, जो नए नए Mountain बने होते हैं उनसे इनकी हाइट जो होती है कम होती है। There are several example of residual mountain, बहुत सारे उदाहरण हैं। हम जैसे हमारे इंडिया की बात करें तो अरावली Mountain कहता हूँ, सबसे पुराने माउंट Residual Mountain है ये, सबसे पुराने Residual Mountain है। क्लियर हुआ? ये आपके सामने डेफिनेशन लिखी हुई हुई है। Folding Mountain का ही उदाहरण होते हैं। देखिए आज की डेट में यंग फोल्ड Mountain होते हैं, वो बना कैसे, ये हमारे पास थ्योरी है, लेकिन इनके लिए हमारे पास पर्याप्त जानकारी नहीं होती, क्योंकि कौन सी प्लेट टकराई थी इसके बहुत कम नॉलेज होती है, क्योंकि बहुत पुराने होते हैं। देखिए Mountain बनना कोई एक दो साल की प्रक्रिया नहीं है, सालों लग जाते हैं, बहुत सालों लग जाते हैं। ये बिलियंस बिलियंस ईयर्स पुराने Mountain है ये Residual Mountain, ठीक है।
अब यहाँ पर आगे चलते हैं हिमालय। ये मैंने सारा तामझाम आप लोगों को क्यों करवाया, Mountain क्यों कराया, क्योंकि मुझे हिमालय समझाना है, मुझे हिमालय करवाना है, तो इसलिए हिमालय जो है वो Folding Mountain का उदाहरण है। अब आप पूछते हैं सर ये Folding Mountain क्या होती है, तो अब आपको समझ में आ गया कि Folding Mountain क्या होती है। देखिए शुरुआत में जब धरती की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ एक ही Island हुआ करता था जिसे पेंजिया कहा करते थे। पूरा एक ही Island हुआ करता था जिसे हम पेंजिया कहा करते थे। ये Island जो है वो धीरे धीरे हिस्सों में डिवाइड हुआ ओवर द टाइम, ठीक है, प्राकृतिक घटना के कारण। वो अलग चीज है, मैं आपको Continental Drift Theory करवाऊंगा ना, एक अलग से वीडियो होगी, तो उसके अंदर बताऊंगा कि पेंजिया कैसे टूटा। तो यहाँ पर जो है पेंजिया जो है एक पूरा ही पेंजिया हुआ करता था, सारे एक साथ हुआ करते थे। ये जो आप सात महाद्वीप देखते हैं ना, ये एक ही हुआ करता था, उस एक को कहा जाता था पेंजिया। अब ये ओवर द टाइम क्या हुआ, ये पेंजिया टुकड़ों में डिवाइड हो गया। यहाँ पर आप ये देखिए, ये रहा भारत, ठीक है, ये भारत रहा, यहाँ पर ये ऑस्ट्रेलिया रहा, इसको इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट कहते हैं। ये प्लेट में डिवाइड हुआ, तो यहाँ पर जो है इसको आगे चलाते हैं, ये प्लेट्स में यहाँ पर डिवाइड हुआ। तो ये प्लेट्स में जब डिवाइड हुआ तो ऊपर है यूरेशियन प्लेट, ठीक है, ये यूरेशियन प्लेट है, ये देखिए यूरेशियन प्लेट ये रही। तो ये यूरेशियन प्लेट, ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है। तो यूरेशियन, ये टेथिस सी था, ये टेथिस सी था, ये इंडो यूरेशियन प्लेट और यहाँ पर यूरेशियन, इंडो ऑस्ट्रेलियन और यूरेशियन प्लेट जब आपस में टकराई, ये देखिए ये जब टकराई तो ये Folding Mountain का ही उदाहरण बन के आया हमारे सामने। ये जो Mountain बने हैं, ये देखिए, ये जो Folding Mountain ही है, हिमालय क्या एक Folding Mountain है। क्लियर हुआ? एंटी क्लॉकवाइज टकराए हैं ये। एंटी क्लॉकवाइज का क्या मतलब होता है सर? एंटी क्लॉकवाइज का मतलब होता है कि जो फोल्डिंग, ये जो हिमालय है, यहाँ पर आपको हाइट कहाँ पर सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी, तो ईस्ट साइड जो है हाइट ज्यादा देखने को मिलेगी इसकी। क्लियर? अब हिमालय की बात करते हैं। देखिए हिमालय जो है कहाँ से, ये देखिए ये हिमालय जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक बहुत इसकी लेंथ है, ये फैला हुआ है। कैसे बना है ये मैंने आप लोगों को बता भी दिया। Folding Mountain का उदाहरण होता है। इंडो ऑस्ट्रेलियन और ये जो यूरेशियन प्लेट है जब आपस में टकराई थी तो यहाँ पर जो है वो Folding Mountain हमारे सामने मिन के सामने आया था। ये जो हिमालय है इसकी जो लेंथ है वो 2400 से लेके 2500 किलोमीटर तक है, ठीक है, 2400 से लेके 2500 किलोमीटर तक इसकी लेंथ हो जाती है। और यहाँ पर सबसे ऊंचा Mountain कौन सा है? माउंट एवरेस्ट है, ध्यान रखना माउंट एवरेस्ट है। यंग Mountain है, सबसे यंगेस्ट Mountain है, ठीक है, यंगेस्ट Mountain हो गया। हाईएस्ट यहाँ पर कौन सा हो गया? माउंट एवरेस्ट हो गया। और यहाँ पर के टू ही है जो सेकंड नंबर पे आता है, ये रहा के टू, ठीक है, गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं, वो भारत में पड़ता है, लेकिन वो पाक ऑक्यूपाइड एरिया के अंदर है, वो भारत का ही है। अब यहाँ पर एग्जाम में पूछ लेते हैं कि दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी, तो ये टू है, लेकिन सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, वो ये एवरेस्ट है। और ध्यान रखना आज की डेट में भी यहाँ पर जो है इसकी हाइट बढ़ रही है, 848 थी, आठ सौ अड़तालीस पॉइंट आठ छः, आठ सौ अड़तालीस पॉइंट आठ सौ, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट आठ छः, पहले आठ सौ अड़तालीस ही थी, लेकिन ये पॉइंट एट सिक्स मीटर और बढ़ गई है, क्योंकि धीरे धीरे कहीं ना कहीं ये जो है टकराते रह रहे हैं धीरे धीरे, वो अलग बात है हमें नहीं पता चलता, लेकिन ये टकरा रहे हैं धीरे धीरे। क्लियर?
तो ये ध्यान रखना, जो माउंट एवरेस्ट है वो कहां पर पड़ता है? ये पड़ता है नेपाल में, और नेपाल में माउंट एवरेस्ट को क्या कहा जाता है? सागर माथा कहा जाता है। क्लियर? तो ये माउंट एवरेस्ट किसका उदाहरण है? Folding Mountain का। यंग Mountain है हमारे सामने, इसकी लेंथ हमारे सामने है 2400 से लेके 2500 किलोमीटर। इसकी विड्थ जो होती है, इसकी चौड़ाई की बात करूं तो इसको दो तरीकों से डिवाइड किया गया है, एक तो ये वेस्ट साइड में और एक ये ईस्ट साइड में। वेस्ट की अगर बात करूं तो वेस्ट में आता है हमारे सामने जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में जो इसकी चौड़ाई है वो लगभग 500 किलोमीटर तक है, ठीक है, 500 किलोमीटर तक है। और ईस्ट के अंदर जो इसकी चौड़ाई है वो है 300 किलोमीटर तक है, 300 किलोमीटर तक है। और इस साइड ही आप देखेंगे तो यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा पाए मिलेगी, क्योंकि ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में टकराया है। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में टकराने के कारण यहाँ पर ही आपको हाइट ज्यादा मिलेगी, यहाँ पर ही आपको बायोडाइवर्सिटी ज्यादा मिलेगी। क्लियर यहाँ पर? ओके। अब इसकी जो शेप अगर आप देखते हो तो एक बो यानी धनुषाकार की एक आकृति आपके सामने निकल कर आती है हिमालय की। क्लियर हुआ? हिमालय को ही हमने समझना है, यहां से इंट्रोडक्शन मैं स्टार्ट कर रहा हूं, अगली वीडियो में हम हिमालय को करेंगे। अभी हिमालय के बारे में अगर बात करें तो इसकी ओरिजिन, हिमालय की जो उत्पत्ति हुई है इसके बारे में बात करूं तो देखिए इसके ऊपर दो थ्योरीज हैं, एक है जियो सिंक्लाइन भूसन्नति इसको कहते हैं, और एक है plate tectonic theory. Plate tectonic theory जो है आप लोगों को एक अलग से वीडियो में मैं आपको करवा दूंगा कि क्या होती है continental drift theory, plate tectonic theory, ये सारी चीजें आप लोगों को एक अलग सी वीडियो में करवाऊंगा, यहां पर वो चीजें नहीं करवा रहा हूं। क्लियर? अब जो है ये जियो सिंक्लाइन जो यानी भूसन्नति में क्या कहा गया, ये किसके ऊपर आधारित है? Based on continental drift theory. ये Continental Drift Theory के ऊपर आधारित है। किसने दिया था? ये अल्फ्रेड वैगनर ने इस सिद्धांत को दिया था या इस थ्योरी को दिया था। पूछा जाता है अल्फ्रेड वैगनर कौन थे? ध्यान रखना ये क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे, ध्यान रखना क्लाइमेटोलॉजिस्ट है। अब यहां पर तब अल्फ्रेड वैगनर ने क्या दिया था? Continental Drift Theory पर यह सिद्धांत स्थापित किया था कि हिमालय का निर्माण कैसे हुआ, जियो सिंक्लाइन यानी भूसन्नति के आधार पर। ये Plate Tectonic Theory है due to convergence of two plate. ये हमने देखा भी है वीडियो में कि दो प्लेट्स का आपस में टकराने से क्या है, हिमालय का निर्माण हुआ। अब दो प्लेट कौन कौन सी, यूरेशियन और इंडो ऑस्ट्रेलियन। एंटी क्लॉकवाइज टकराई है इसलिए ईस्ट की साइड हाइट ज्यादा मिलती है इसकी, क्या नाम है, हिमालय की। और ये थ्योरी किसने दी थी? एक मिनट इसको साफ कर देते हैं, चेहरा दिख नहीं रहा होगा यहाँ पर, अब देख लीजिए। तो ये जो है हैरी हैमंड हैस ने ये जो थी वो थ्योरी दी थी। क्लियर हो गया? तो उम्मीद करता हूं कि ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा कि physiographic of physiographic region of India यानी भारत के भौगोलिक भाग, जिसमें हमने Mountain से स्टार्ट किया, Mountain के हमने उत्पत्ति देखी है, कैसे कैसे Mountain बनते हैं, बहुत बढ़िया से मैंने समझाने की कोशिश की है और पसंद आई है तो डेफिनेटली मुझे आप कैसे बता सकते हैं कमेंट करके।
और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके, देखिए आपके सब्सक्रिप्शन से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और अच्छी वीडियोस बनाने की, कि बच्चे को और अच्छे से कैसे समझाया जाए, वो अगर मुझे सामने से रिस्पॉन्स देगा तो मैं चीज़ों को समझूंगा। क्लियर? पीडीएफ के लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि पीडीएफ कहां मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, या सीधे ही टेलीग्राम पे जाकर आप मतलब लिख दीजिए या सर्च कर लीजिए Self Study, तो आपको इस तरीके का आइकन नजर आ जाएगा, तो वहां से भी आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.